यहाँ पे हम बात करें तो TSPSC ने अपना नोटिफिकेशन निकाल दिया है। पेपर टू का ये नोटिफिकेशन होने वाला है। जिन्होंने फर्स्ट पेपर क्लियर कर लिया उनके लिए नोटिफिकेशन है, क्योंकि पोस्ट यहाँ पे गजटेड और नॉन गजटेड दोनों ही है। ऑल ओवर इंडिया कैंडिडेट्स ने अप्लाई करा हुआ था। इसका एग्जाम पैटर्न क्या होगा पेपर टू का, क्या Exam Date है, टाइमिंग्स क्या है, हॉल टिकट कब आप लोगों को मिल जाएगा, इसके बारे में पूरा वीडियो है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए लेटेस्ट अपडेट के लिए, क्योंकि इस चैनल पर डेली ही आपको दो अपडेट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से जो नोटिफिकेशन आई है उनकी मिलती रहती है। साथ में ही आपको फाइनेंस की भी दो अपडेट मिलते रहते हैं। तो अब स्टार्ट करते हैं। TSPSC ग्रुप का ये सेकंड एग्ज़ाम है और जो कि डेट निकाली है सेवेंथ और एट्थ अगस्त की, इसके बारे में हम चलिए आगे बात करते हैं, जिसके लिए दो शिफ्ट में एग्ज़ाम आपका कंडक्ट होगा सेवेंथ एंड एट्थ अगस्त को, जो कि वेडनेसडे एंड थर्सडे को ये एग्ज़ाम होने वाला है आप लोगों का। ये होगा पूरी तरीके से रिटर्न एग्ज़ाम। हम आगे देखें, अगर इसका एग्ज़ाम की डेट मैं बता ही चुका हूँ आपको, ये इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर है। हॉल टिकट जो आपकी है, हॉल टिकट लगभग लगभग एक हफ्ता पहले, वन वीक बिफोर आपको मिल सकती है। अब यहाँ पे बात करें तो सेवन टू एट अगस्त अगर रखा गया है तो मोस्ट प्रोबेबली है कि आपको ट्वेंटी फाइव जुलाई के बाद आपके एग्ज़ाम का जो एडमिट कार्ड है वो एडमिट कार्ड आपको मिलने प्रोवाइड हो जाएंगे। अब यहाँ पे हम देख लें, ऑर्गेनाइजेशन जो है वो Telangana state public service commission है। गजटेड और नॉन गजटेड दोनों ही पोस्ट है। सेवन एट्टी थ्री यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। सेवन टू एट अगस्त में इसका एग्जाम कंप्लीट कराया जाएगा। दो शिफ्ट में इसका एग्जाम होने वाला है। आपके चार पेपर्स होंगे, फोर पेपर्स होंगे यहाँ पे आपके। लास्ट वीक ऑफ जुलाई में एडमिट कार्ड इसका आपके पास में आ जाएगा। आपको इस वेबसाइट पर जाना होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, जिसका भी लिंक मैं ऑलरेडी आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। अब मैं यहाँ पे बात करता हूँ एग्जाम नोटिस की। Exam Date का नोटिस जो है वो सेवन टू एट अगस्त है, मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। तो चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ। यहाँ पे अगर यहाँ पे शेड्यूल और शिफ्ट की बात करें, क्या शिफ्ट होने वाला है इसका और क्या शेड्यूल या टाइमिंग होगी, तो सेवन टू एट अगस्त को अगर हम बात करें तो सेवन अगस्त की बोले तो सुबह का शिफ्ट होगा आपका दस से साढ़े बारह का, और दोपहर का शिफ्ट होगा ढाई से शाम पाँच बजे का, जिसमें आपको पहला paper general studies and mental ability का देना होगा। सेकंड पेपर आपको हिस्ट्री, पॉलिटी एंड सोसाइटी का देना होगा। दोनों ही पेपर आपके ढाई ढाई घंटे, यानी कि टोटल आपको पाँच घंटे का टाइम आपका पेपर में होगा, क्योंकि ये ऑब्वियस सी बात है, ये आपका जो एग्ज़ाम है ये एक रिटन एग्ज़ाम है, तो आपको इतना टाइम देना होगा। एट अगस्त को देखा जाए तो सुबह सेम टाइमिंग है, आफ्टरनून की भी सेम टाइमिंग है, बट यहाँ पे आपका थर्ड पेपर जो है वो आपका होने वाला है इकोनॉमी डेवलपमेंट का। फोर्थ पेपर आपका Telangana movement and state formation से होने वाला है, क्या स्टेट में गतिविधियां हो रही है, क्या उसका करंट अफेयर्स है, इसके बारे में आपको रीड करना चाहिए। बेसिकली अगर आपका सेवेंथ अगस्त को एग्जाम है तो सात अगस्त से छः महीना सिक्स मंथ बिफोर का आपको आ, ले लेना है। करंट अफेयर्स आपको प्रोवाइड आपके हाथ में होने चाहिए। जैसे मैं बात कर लूँ फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, यहाँ तक आपके सिक्स मंथ हो रहे हैं। इट्स मीन्स आपको फर्स्ट फैब से लेकर के थर्टी फर्स्ट फेब तक का, थर्टी फर्स्ट जुलाई तक का सॉरी, आपको करंट अफेयर्स रिवीजन कर लेने हैं। अब इसमें हम बात करें तो आगे देखते हैं इसका एग्ज़ाम पैटर्न कैसे है। तो ग्रुप टू का जो एग्ज़ाम है, जो सेकंड पेपर आपका है, इसमें चार पेपर होने वाले हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, जो कि सभी डेढ़ सौ मार्क्स के होंगे, यानी कि सिक्स हंड्रेड मार्क्स का आपका पेपर यहाँ पे होने वाला है। अगर हम बात करें तो हर करेक्ट आंसर का एक नंबर दिया जाएगा। निगेटिव की बात करें तो जीरो पॉइंट फाइव है या टू फाइव है, जीरो पॉइंट टू फाइव निगेटिव है, यानी कि अगर आपने फोर क्वेश्चंस गलत कर दिए तो आपके एक मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे यहाँ पे। अब हम यहाँ पे बात करते हैं एग्जाम की ड्यूरेशन। ड्यूरेशन मैं बता चुका हूँ, टू एंड हाफ आवर का ड्यूरेशन है यहाँ पे। Objective format is, is available in three languages. Objective format में आपके क्वेश्चन पेपर होंगे जो कि इंग्लिश, तेलुगु एंड उर्दू में होने वाला है। कुछ फॉर्मेट आपके रिटर्न होगा, उसके बारे में भी हम बात कर लेंगे। सिक्स हंड्रेड मार्क्स का होगा जो कि स्टेज टू सेवेंटी फाइव मार्क्स की है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे ये सिक्स हंड्रेड क्वेश्चंस आपके होने वाले हैं जो कि एमसीक्यू बेस पे हैं एंड सिक्स हंड्रेड मार्क्स ही आपको इसमें मिलेंगे। हम आगे बात करते हैं हॉल टिकट का। हॉल टिकट को लेके जो मिथ है कि ये जुलाई के फर्स्ट वीक में आएगा, बट ऐसा नहीं है, जुलाई के लास्ट वीक में ही आपका आएगा, जिसको मैं आपको ऑलरेडी वीडियो के स्टार्टिंग में बता चुका हूँ, तो आप देख सकते हैं। बाकी अगर हम बात करें रिटन एग्ज़ाम की, तो रिटन एग्ज़ाम मोस्टली कैंडिडेट्स कह रहे थे कि ये हो सकता है, बट यहाँ पे क्लियर मेंशन हो गया है गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना के साइड से ये आपका टोटल ऑप्शनल एग्ज़ाम होने वाला है, तो डोंट बी कंफ्यूज्ड, आपका रिटर्न नहीं ऑप्शनल पेपर है, तो उसके अकॉर्डिंग आप तैयारी करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, मुझे कमेंट और फीडबैक अपना ज़रूर दीजिए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक में चाहिए, किस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, किस स्टेट का आपको नोटिफिकेशन चाहिए, एज सुन एज मैं वो प्रोवाइड करूँगा आपको। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा and stay empowered with CareerFund. Thank you.